हेलो फ्रेंड्स, मैं अरुण तिवारी NIRNAY ACADEMY के ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत करता हूं। मित्रों, ये जो वीडियो आपका है बहुत ही महत्वपूर्ण। हमने तीन वीडियो आपको इन्वायरमेंट, पर्यावरण प्रदूषण, इन्वायरमेंटल पोल्यूशन पे बना रखा है। इन्वायरमेंटल पोल्यूशन यानी जो विभिन्न प्रकार के अपशिष्ट पदार्थ या कचरा जो उत्पन्न हो रहा है, कचरा अपशिष्ट पदार्थ क्या होते हैं, कैसे निकलते हैं, उसका निस्तारण कैसे किया जाता है, यह वीडियो आपका उसी पे तैयार हो रहा है। बहुत ही महत्वपूर्ण, TET की परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, जरूर इसको देखें, दो तीन बार देखें जिससे चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएं। पहले आए इधर देखें हम लोग, अपशिष्ट एवं उसका निस्तारण है, यानी अपशिष्ट पदार्थ कहते किसे हैं और वो कितने प्रकार के होते हैं और उसका निस्तारण कैसे किया जाता, किया जा सकता है, इसी पर यह वीडियो तैयार हो रहा है आपका। देखें यहाँ पे देखिए पॉइंट्स है, अपशिष्ट पदार्थ कहते किसे हैं वो अगर हम लोग देखें, मनुष्य एवं अन्य जीवों के दैनिक क्रियाकलापों के फलस्वरूप निकलने वाले अनुपयोगी पदार्थ को अपशिष्ट पदार्थ कहते हैं। यानी मनुष्य एवं अन्य जीवों के दैनिक क्रियाकलाप से जो अपशिष्ट पदार्थ निकलते हैं उसे ही, जैसे मनुष्य के द्वारा खाना बनाया गया, सब्जी वेस्टेज निकल गया, छिलके निकल गए, या फिर विभिन्न प्रकार का जो खाना बच गया वह अपशिष्ट पदार्थ है। अर्थात जितने भी आपका, हमने जो है चावल बना रहे हैं, चावल की भूसी निकल गई, चावल का आज धान के पेड़ से पुआल निकल गया, भूसा निकल गया, ये सब अपशिष्ट पदार्थ है। ये तो आपको अपशिष्ट पदार्थ यानी मनुष्य और अन्य जीवों के दैनिक क्रियाकलापों के फलस्वरूप निकलने वाले अनुपयोगी, उपयोगी नहीं, अनुपयोगी पदार्थ को अपशिष्ट पदार्थ कहते हैं। अब अगर अपशिष्ट पदार्थ को साधारण बोलचाल की भाषा में क्या कहते हैं, कचरा कहा जाता है। साधारण आम बोलचाल की भाषा में कचरा कहते हैं। अगर बात किया जाए कि कचरे के प्रकार कितने होते हैं, तो सबसे पहले ठोस अपशिष्ट होते हैं। ठोस अपशिष्ट को हम दो भागों में बांट सकते हैं, एक जैविक कचरा और एक अजैविक कचरा। जैविक कचरा ऐसा कचरा होता है जो क्या हो, जो ऐसा कचरा होगा जो अगर खुले में रख दिया जाए, मिट्टी में दबा कर रख दिया जाए तो वो अपने आप नष्ट हो जाता है, सड़ गल जाएगा और सड़ गल करके नष्ट हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल सब्जियों एवं फलों के छिलके, घर एवं कारखानों से निकलने वाली राख, खराब भोजन, डंठल, भूसी, मल मूत्र, ये सब क्या हैं, ये सब जैविक कचरे के अंतर्गत आते हैं। यह आपके ये अपशिष्ट पदार्थ क्या हो जाएंगे, नष्ट हो जाते हैं स्वतः, इनका निस्तारण आसान होता है। अब अगर अजैविक कचरा, अजैविक कचरा जो जो क्या होगा, जो नष्ट नहीं हो पाता है, यानी जो विनष्ट नहीं हो पाता है, जो ऐसे अपघटनीय पदार्थों से नष्ट नहीं हो पाता है, और वो क्या आएगा, उसे बोलेंगे अजैविक कचरा। कारखानों से निकला कचरा, पॉलीथीन, प्लास्टिक, धातु एवं लोहा, ये जो धा, ये सारे के सारे पार्ट हैं अजैविक। ध्यान दीजिएगा, जैविक कचरा को गैर अपघटनीय अपघटनीय कचरा कहते हैं और अजैविक को, जैविक को अपघटनीय और अजैविक को गैर अपघटनीय आपका कचरा कहा जाता है। अब ये ध्यान दीजिएगा, कचरा दो प्रकार के, जैविक और अजैविक। इससे आप खाद बना सकते हो, विभिन्न प्रकार के आप क्या क्या कर सकते हो, मीथेन गैस उत्पन्न कर सकते हो। ये हमारे लिए ज़्यादा हानिकारक। द्रव अवशिष्ट की बात किया जाए तो द्रव अवशिष्ट जो होगा वो नालियों और सीवर का गंदा पानी से, गंदा पानी जो निकल रहा है वो कैसा है, वह द्रव अवशिष्ट है। ठोस अवशिष्ट आपने देखा, और ये द्रव अवशिष्ट की बात कर रहे हैं कि जो सीवर लाइन का गंदा पानी होता है वह जो उर्वरक, चमड़ा शोधन और विद्युत उत्पादन केंद्र से जहाँ विभिन्न प्रकार का पोल्यूटेड पानी निकलता है, वह आपका उद्योगों से निकलने वाला गंदा पानी या फिर विषैला द्रव, ये सारे के सारे क्या हैं, ठोस नहीं बल्कि द्रव अवशिष्ट कहलाते हैं। अब यानी ठोस अवशिष्ट हो गया और द्रव द्रव अवशिष्ट हो गया, यानी जो एज ए लिक्विड अवस्था में होगा। अब जो गैसीय अवशिष्ट कौन कौन से हैं, लकड़ी एवं कोयले के जलने में जो धुआं निकल रहा है कार्बन मोनोऑक्साइड, वह जो आपका अवशिष्ट होगा वह गैसीय अवशिष्ट कहलाएगा। कारखानों की चिमनियों से क्या निकलता है, सल्फर डाइऑक्साइड निकल रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकल रही है, कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकल रही है। ये आपका परिवहन से निकलने वाला धुआं, इससे भी आपका सीसा निकलता है, मीथेन निकल रहा है और आपका कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकल रही है। कूड़ा करकट एवं मरे हुए जीवों के सड़ने से जो गंध निकल रही है वो भी आपका गैसीय अवशिष्ट के उदाहरण माने जाते हैं। अब अगर बात कर लें ई कचरा की, तो जो कंप्यूटर है, मोबाइल फ़ोन है, CD, battery, TV, fridge, washing machine, AC, ये सारे के सारे क्या हैं, आपके ई कचरा के अंतर्गत सम्मिलित किए जाते हैं। अब अगर हम बात कर लें कृषि अपशिष्ट की, जैसे पुआल है, डंठल है, विभिन्न प्रकार के अन्य जो उत्पाद हैं कृषि के अंतर्गत, लेकिन इसके ध्यान दीजिएगा कृषि उत्पाद के साथ में कृषि उत्पाद तो नष्ट हो जाते हैं, लेकिन जो उर्वरक का इस्तेमाल कर रहे हैं, रासायनिक खादों का प्रयोग कर रहे हैं, कीटनाशक दवाओं का प्रयोग कर रहे हैं, वह अपशिष्ट अधिक हानिकारक होता है। चिकित्सीय अपशिष्ट भी जो विभिन्न प्रकार के दवाएँ का, दवाओं के आपके विभिन्न डिब्बे, उससे सिरिंज और भी विभिन्न प्रकार के चिकित्सकीय जो उत्पाद अपशिष्ट निकलते हैं वो भी हमारे लिए बहुत ही हानिकारक। प्राकृतिक घटनाओं से ज्वालामुखी का विस्फोट हुआ, ज्वालामुखी के विस्फोट से विभिन्न प्रकार की हानिकारक गैसें निकली, राख निकली, वो भी आपके, आपका क्या है, अपशिष्ट यानी कचरा को बनाने में भूमिका निभाते हैं।
प्रभाव क्या पड़ेगा, ध्यान दीजिएगा कि 1984 में मध्य प्रदेश के भोपाल में एक उर्वरक उत्पादन करने वाली कंपनी थी, कीटनाशक उत्पादन करने वाली कंपनी थी, उसी से भोपाल गैस त्रासदी होता है जिससे हानिकारक मिथाइल आइसोसाइनाइड नामक गैस निकलती है। मिथाइल आइसोसाइनाइड जो गैस निकल रही है उससे क्या हुआ कि बड़े स्तर पर लोगों की जन धन की हानि हुई। इससे क्या हुआ कि लोगों को कैंसर बड़े स्तर पर हुआ, सांस फूलने की घटना हुई, सिर दर्द हुआ, अंगों का फूलना, ये सारी घटनाएं हुई। और ये सब यूनियन कार्बाइड पेस्टिसाइड फैक्ट्री से निकलने वाली जो एमआईसी गैस है, मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस, उससे ही ऐसा हुआ। दूसरी जो आपका विभिन्न कृषि में डीडीटी दवा का प्रयोग किया जाता है कीटनाशक के रूप में, तो डीडीटी दवा के कारण से भी बहुत ज़्यादा हानिकारक प्रभाव हुआ, क्योंकि इसका जो प्रभाव है वो पौधों में और पौधे से फिर जीवों में, फिर मनुष्य में इसका प्रभाव बना रहता है। मानव स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अधिक हानिकारक। अगर हम बात करें एस्बेस्टस की, तो एस्बेस्टस जो है, एक जो आप अपने घरों में एस्बेस्टस लगाते हैं, वो एक चादर के रूप में छतों और दरवाजों के निर्माण के लिए किया जाता है और इससे एक एस्बेस्टोसिस नामक बीमारी होती है, एज ए विभिन्न प्रकार की बीमारी, और इससे कैंसर, फेफड़े का कैंसर, श्वसन से संबंधित बीमारियां हो जाती हैं। पारा, अगर जल में पारा की अधिकता हो जाए तो इससे मिनीमाटा नामक रोग होता है। प्रभाव में देख लीजिए। अब इसका निस्तारण कैसे करेंगे इसको देखा जाए। अपशिष्ट का निस्तारण है, अपशिष्ट निस्तारण के लिए फोर आर, फोर आर की आवश्यकता है। पहला फोर वन क्या है? रिफ्यूज। रिफ्यूज मीन्स क्या होता है? मना करना। कुछ ऐसे अपशिष्ट पदार्थ हैं जिनको हमें उनके उपयोग को मना कर देना है, जैसे फॉर एग्जाम्पल प्लास्टिक, जैसे फॉर एग्जाम्पल पॉलीथीन, इनका हमें खुद उपयोग नहीं करना है, रिफ्यूज करना है, मना करना है। हम न तो पॉलीथीन या प्लास्टिक का उपयोग करेंगे, न करने देंगे। यानी वन आर वन का मतलब है रिफ्यूज। रिड्यूस मतलब कम उपयोग करना, किसी चीज का अगर आप उपयोग कम करेंगे तो क्या हो जाएगा, ऐसे वो हमारे लिए हानिकारक नहीं है। जैसे क्या हो, विभिन्न वस्तुओं का उपयोग अपनी आवश्यकता अनुसार करें, जितनी जरूरत उतना ही आप इस्तेमाल करें, आप ज़्यादा उपयोग न करें। कम करना, ये नहीं बोला जा रहा करें ही नहीं, कम करें, जितनी आपकी आवश्यकता है केवल उतना करें। अगला है आर थ्री जो आपका है री रीयूज मतलब फिर से उपयोग करना, यानी ऐसा कचरा होता है जिसका फिर से हम पुनः उपयोग कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कागज है, तो कागज को हम क्या कर सकते हैं, एक तरफ जैसे कागज हुआ, आप सेकंड दूसरी तरफ अगर खाली वो पड़ा हुआ है कचरे में फेंक रहे हैं, उससे अच्छा है कि आप फिर से उसका दोबारा उपयोग कर लें, रीयूज उसको कहते हैं। या जैसे मान लीजिए फिर से आपने उसका क्या उपयोग कर लिया, तो आपने उसका आ, उसका जो विभिन्न वस्तुओं को रखने के लिए आपने डिब्बा बना लिया है और विभिन्न प्रकार का आपने पॉलीथीन के स्थान पर उसका उपयोग कर लिया, यानी रीयूज मतलब फिर से उपयोग करना। रिसाइकलिंग यानी उसका फिर से पुनर्चक्रण करना। फिर से पुनर्चक्रण का मतलब बेकार और अनुपयोगी सामानों का रूप बदलकर उन्हें फिर से पुनः उपयोग के लिए बनाया जा सकता है। जैसे घरों में उपकरणों को, वाहनों को, अखबार को, प्लास्टिक को, कबाड़ी को पुनर्चक्रण के लिए दे सकते हैं। ये आपको हमें क्या अपशिष्ट निस्तारण के लिए फोर आर का प्रयोग करना चाहिए। अब देखें यहाँ पर हम लोग थोड़ा-थोड़ा देख रहे हैं कि ठोस अपशिष्ट का निस्तारण करना है तो क्या करें। जैसे कुछ चीज़ों को हम जला करके अपशिष्ट का निस्तारण कर सकते हैं, जला दिया जाए। जैसे अस्पतालों के जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं, अस्पतालों के अवशिष्ट पदार्थों को हम लोग क्या कर सकते हैं, क्योंकि ये ज़्यादा संक्रामक होते हैं, फैल सकते हैं, इसलिए इनको विशेष प्रकार की भट्टियों में जलाना चाहिए। लेकिन ध्यान दीजिएगा उसमें पॉलीथीन ना हो, फसलों के डंठल ना हो, प्लास्टिक ना हो, इनको जलाएंगे तो धुआं जो निकलेगा वह हमारे लिए अधिक हानिकारक होगा। कुछ चीज़ों को हम लोग क्या अपशिष्ट को, खासतौर ठोस अपशिष्ट को भूमि भरण कर सकते हैं, मिट्टी में दबा कर रख सकते हैं, कूड़ा कचरा और ये जो ऐसे उत्पाद हैं। और कुछ चीज़ों को हम लोग क्या कर सकते हैं, कंपोस्टिंग कर सकते हैं, यानी उनको सड़ा करके उनसे उर्वरक बना सकते हैं। जैविक खाद यानी जैविक कचरों को हम लोग फिर से पुनर्चक्रण कर कर सबसे आपका जैसे फल फूल सब्जी के छिलके, जानवरों के मलमूत्र, सूखी पत्तियां, डालियां आदि को गड्ढे में दबाकर मिट्टी से रख दिया जाए तो ये एक दो तीन महीने के बाद क्या हो जाएगा, वह एक खाद के रूप में बन जाएगा, यानी उसका रिसाइकलिंग भी हो गया और खाद के रूप में भी बन गया। ध्यान दीजिएगा, अगर हमको जो विभिन्न प्रकार के कचरे हैं उनको रखने के लिए अलग-अलग रंग के एज ए कूड़ेदान का प्रयोग किया जाता है। हरे रंग को कूड़ेदान में क्या करेंगे हम, जैविक कचरा रखेंगे। जैविक कचरे को, गीला कचरे को हम कहाँ रखेंगे, हरे रंग में रखेंगे। हम नीला कचरा में क्या, जो सूखे हैं उनको हम नीले कूड़ेदान में रखेंगे। ज़्यादातर जितने भी शहर हैं उन सभी शहरों में हरा और नीला इन डिब्बों का इस्तेमाल बड़े स्तर पर किया जा रहा है। हरे कूड़ेदान में जैविक यानी गीला कचरा और जो नीले में आपका, हरे में आपका जैविक और दूसरा नीले में आपको अजैविक कचरे। ध्यान दीजिएगा, लाल कूड़ेदान में हम चिकित्सीय चिकित्सकीय अपशिष्टों को रख सकते हैं या रखते हैं।
अगर हम बात कर लें द्रव अवशिष्ट का निस्तारण कैसे किया जाएगा, तो शहरी क्षेत्रों में सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट लगा दिया जाए। सीवेज सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट लगा करके हम उसका निस्तारण कर सकते हैं। अगर गांव में है सॉक पिट लगा दिया जाए तो उसके माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, द्रव अपशिष्ट का निस्तारण कर सकते हैं। लास्ट देखें गैसीय अपशिष्ट का निस्तारण कैसे किया जा सकता है, तो हम क्या करें, बायोगैस का, सोलर एनर्जी का, एलपीजी सिलेंडर का उपयोग करें, जिससे जो है गैसीय जो अपशिष्ट हैं उनका निस्तारण किया जा सके। बहुत ही महत्वपूर्ण है ये, TET के लिए भी महत्वपूर्ण है, प्लस आपका सी TET के लिए भी महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को दो तीन बार देखें, अच्छे से इसको तैयार कर लें और इससे आप क्या करें कि आप इसको देखने के बाद आप इसका नोट्स तैयार कर लें और जिससे आपके लिए क्या है कि हर परीक्षा के लिए उपयोगी साबित हो सके। आ, वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो अपने मित्र यारों को जरूर बताएं कि NIRNAY ACADEMY की ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं। अपने मित्र को ये नंबर दे दें, चौरानवे तिहत्तर अट्ठासी बारह तिरासी, इस नंबर पर कॉल करके वह समस्या का समाधान कर सकता है, नहीं हमारे ऑनलाइन क्लास में एडमिशन ले सकता है वो। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।